अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजीये कमेंट कीजे और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजी Hair oiling का स्मूद एप्लिकेशन करने के लिए सबसे पहले हमें बालों को अच्छी तरह से कोम करना जरूरी है तो यहाँ पर मैं अपने बालों को कोम कर रही हूँ Hair oiling करने के लिए partition करके हमें बालों के roots में पहले oil apply करना है तो यहां पे मैंने globalization 2500 oil यूज़ किया है और cotton ball की मधद से मैं अपने बालों के roots में एपलाई कर रही हूँ तो यहां पे मैं सारे front side के सारे बाल में partition करके roots में hair oil एप़लाई कर रही हूँ हम regular hair oil तो करते हैं लेकिन इतना heavy hair oiling नहीं करते हैं तो regular hair oil करने के बाद हम ज्यादा like 6-8 गंटे तक अपने बालों में रख सकते हैं लेकिन heavy hair oiling करने के बाद हमें बालों को 2-3 गंटे में wash कर देना चाहिए यहां पर मैंने cotton ball इसलिए यूज़ किया है क्योंकि cotton ball में oil अच्छी तरह से absorb हो जाता है तो heavy hair oiling करने के लिए हम cotton ball अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं आप यहां देख सकते हैं कि cotton ball की मदद से कितना अच्छी तरह से oil spread होता है और roots में भी अच्छी तरह से oil absorb हो जाता है मेंधी लगाने के बाद जब हम बालों में hair oil करते हैं तो हमें एक बात का ध्यान रखना है कि हमें ज्यादा massage नहीं करना है लेकिन dab-dab करके ही हमें oil लगाना है तो यहां पर मैंने सारे roots में oil apply कर दिया है और बालों के length में ही लगाना बाकी है तो बालों में लेंथ में लगाने के लिए मैंने यहां पर दो cotton ball यूज किये हैं और यहां पर उस technique को हमें यूज करना है जैसे हम बाल straightener से straight करते हैं तो थोड़े-थोड़े बाल लेकि यहां पर मैं दो cotton ball के बीच में straightener के जैसे straight करते हैं उस तरह से उठी रेक्षन में मैं ऐसे spread कर रही हूँ तो उससे क्या होगा कि cotton ball में जो भी oil होगा वो सारा बालों की length में अच्छी तरह से spread हो जाएगा अगर हम regular hair oiling करते हैं तो उसमें हम दोनों हाथ में लेके oil बालों की length में लगाते हैं लेकि यहाँ पर हमें heavy hair oiling करना है उसके लिए मैंने cotton ball यूस किया है तो उससे heavy hair oiling easily हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं बालों के ends में भी अच्छी तरह से oil spread कर रहे हूँ तो जब भी आप भी hair oiling करें तो बालों के ends में hair oiling करना कभी भी मत बुलें प्यूकि बालों के ends हमेशा थोड़े से dry और rough हो जाते हैं तो hair oiling करने से बालों के ends को moisture मिलेगा बालों के अच्छी पालों के पालों के रहे हूँ यहां पर मैंने सारे हैर लेंथ में भी ऑईल स्प्रेड कर दिया है अब मैं अपने क्राउन एरिया में थोड़ा सा ऑईल ड्रॉप कर रही हूं और आप सुन सकते हैं कि उसमें जेंटली में पैट कर रही हूं ऐसा करने से ओईल अच्छी तरह से हमारे स्काल्प में एब्सर्ब हो जाता है और हमारे स्काल्प को हेल्दी भी रखता है अब आप देख सकते हैं कि मेरे पूरे बालों में अची तरह से पॉल स्प्रेड हो गया है तो अब मैं इसमें बन बना देती हूं हैरोलिन करने के बाद हमें बालों को कॉम से कॉम नहीं करना है बस ऐसे हाथ से ही हमें कॉम करना है हैरोलिन करने के बाद अब ऐसा बन बनागे मैं इसे प्लास्टिक के रैप से कवर कर रहे हूं ऐसा करने से हमारे कपडों में स्टेन भी नहीं लगेगा और स्काल्प को भी थोड़ा रिलेक्स मिलेगा ओल को भी थोड़ा एब्जॉब होने में थोड़ा हेल्प मिलेगा तो मैं इसे प्लास्टिक रैप से कवर करके फिर उसके उपर शावर कैप लगाके उसको दो गंटे तक रखने वाली हूं और फिर उसे शेंपू उसे वाश करना है तो ये था मेरा आज का हैरोलिंग का वीडियो अगर आपको मेरा ये